नमस्कार दोस्तों, मैं अनूप श्रीवास्तव, आपका दोस्त, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल जस्ट Positive Think में और आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि मैं दो वीडियो में लगातार BUSINESS SCHOOL के बारे में स्टडी कर रहा हूँ, मैं बुक्स पढ़ रहा हूँ। तो आज का जो टॉपिक है एडिशनल, आज का जो टॉपिक है Thomas Edison अमीर और प्रसिद्ध क्यों थे। हालांकि हमने स्कूलों में जो पढ़ा था Thomas Edison के बारे में कि वो एक वैज्ञानिक थे और उन्होंने बल्ब की खोज करी थी, एक हज़ार बार वो फेल हुए थे, तब जाके उन्होंने एक मुकाम उन्होंने हासिल किया था ज़िंदगी में। तो हम अक-, अक्सर ये अपनी किताबों में पढ़ते रहते हैं। तो आइए जानते हैं रॉबर्ट टी कियोसाकी के ज़बानी में Thomas Edison अमीर और प्रसिद्ध क्यों थे। तो आज मैं आगे की स्टोरी कंटिन्यू करके बता रहा हूँ। तो आज तुमने स्कूल में क्या पढ़ा? तो आज तुमने स्कूल में क्या पढ़ा? अमीर डैडी ने पूछा। कुछ देर सोचने के बाद मैंने जवाब दिया, मैंने, अ, हमें Thomas Edison के जीवन के बारे में पढ़ाया गया। वे एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे और उनके जीवन का अध्ययन अवश्य किया जाना चाहिए। अमीर डैडी ने कहा। तो क्या तुम लोगों से ये चर्चा की कि वह किस तरह अमीर और प्रसिद्ध बने? नहीं, मैंने जवाब दिया। हमने केवल उनके आविष्कारों के बारे में चर्चा की, जैसे कि बिजली का बल्ब। अमीर डैडी मुस्कुराए और उन्होंने कहा, अच्छा, मुझे तुम्हारी टीचर के विरोध में बोलते हुए बुरा लग रहा है, परंतु Thomas Edison ने बिजली के बल्ब का आविष्कार नहीं किया। हालांकि उन्होंने इसे आदर्श जरूर बनाया। अमीर डैडी ने ये, अमीर डैडी ने बात में ये बताया कि Thomas Edison उनके हीरो थे और उन्होंने उनकी जीवनी पढ़ी थी, तो फिर उन्हें इसका आविष्कार करने का श्रेय क्यों नहीं दिया जाता? मैंने पूछा। उनके बिजली के बल्ब बनाने से पहले कई बिजली के बल्ब बनाए जा चुके थे, परंतु समस्या ये थी कि वे बल्ब प्रैक्टिकल नहीं थे। दूसरों के बल्ब ज़्यादा समय तक जल नहीं पाते थे। इसके अलावा दूसरे आविष्कार करने वाले ये भी नहीं समझ पाए कि थे कि बिजली के बल्ब से किस तरह व्यावसायिक लाभ हो सकता है। व्यावसायिक लाभ। मैंने आश्चर्य से भरे, मैंने आश्चर्य भरे स्वर में पूछा। दूसरे शब्दों में, दूसरे आविष्कार करने वाले ये नहीं जानते थे कि आप आविष्कार के किस तरह पैसा कमाएं, कमाया जाए, और Thomas Edison ये नहीं, ये जानते थे कि अमीर डैडी ने आगे कहा। तो उन्होंने बिजली से पहले उपयोगी बल्ब का आविष्कार किया और वे ये भी जानते थे कि इस बल्ब, बल्ब को बिजनेस, इस बल्ब को बिजनेस में कैसे बदला जाए। अमीर डैडी ने सहमति से सिर हिलाया और उनके बिजनेस की वृद्धि की, जिस, जिस वजह से उन, उनके इतने सारे आविष्कार करोड़ों लोगों के लिए इतने ज़्यादा उपयोगी साबित हुए हैं। Thomas Edison सिर्फ एक आविष्कारक ही नहीं थे, वे जनरल इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक और कई अन्य प्रमुख कंपनियों के संस्थापक भी थे। क्या तुम्हारे टीचर ने तुम्हें ये बताया? नहीं, मैंने जवाब दिया। काश उन्होंने बताया होता, तब मैं इस विषय में ज़्यादा रुचि लेता। इसके बजाय मैं उनकी बातों से बोर हो गया और ये सोचता रहा कि Thomas Edison असली ज़िंदगी के लिए किस तरह प्रासंगिक है। अगर उन्होंने मुझे ये बताया होता कि किस तरह अमीर बने और तो मैंने ज़्यादा दिल, दिलचस्पी ली होती और ज़्यादा मन लगाकर सुना होता। अमीर डैडी हंसे और उन्होंने मुझे आगे बताया कि Thomas Edison आविष्कारक होने के अलावा एक करोड़पति भी थे। उन्होंने मिलियन डॉलर वाले कॉरपोरेशन की स्थापना भी की थी। अमीर डैडी ने बताया कि एडिसन ने स्कूल छोड़ दिया था क्योंकि उनके टीचर ये जान, ये मानते थे कि उनमें इतनी बुद्धि नहीं कि वे स्कूल में सफल हो सके। उन्होंने अपनी किशोरावस्था में रेल की, रेल में कैंडी और पत्रिकाएँ बेचने का काम किया। वहाँ पर उन्होंने अपनी सेल्स योग्यताओं को निखारा। जल्द ही वे ट्रेन में अपना खुद का अखबार छापने लगे और फिर उन्होंने किशोर युवाओं की एक टीम बनाई जो न सिर्फ उनके लिए कैंडी बेचते थे बल्कि उनका अखबार भी बेचते थे। किशोरावस्था में वे ही कर्मचारी में बिजनेस मालिक बन गए और एक साल में, में उनके नीचे एक दर्जन बच्चे काम करते थे। तो इस तरह Thomas Edison ने अपना बिजनेस करियर शुरुआत शुरू किया था। मैंने पूछा, अमीर डैडी ने अपना सर हिलाया और वे मुस्कुराए। तो फिर टीचर ने मुझे ये क्यों नहीं बताया? मैंने पूछा। मुझे ये कहानी सुनना अच्छा लगता। इसके आगे और भी है। अमीर डैडी ने एडिसन की कहानी को आगे बढ़ाते हुए कहा। उन्होंने ये बताया कि एडिसन ट्रेन से अपने बिजनेस में से जल्दी ही बोर हो गया और उन्होंने ये सीखना शुरू कर दिया कि किस तरह मोर्स कोड को भेजा और किस तरह मोर्स कोड को भेजा और समझा जाता है कि ताकि वो टेलीग्राम टेलीग्राफ ऑपरेशन का काम कर सके। जल्दी ही एडिसन दुनिया की सर्वश्रेष्ठ टेलीग्राफ ऑपरेटर्स में से एक बन गए और वे अपनी योग्यताओं का प्रयोग करते हुए इस शहर से उस शहर की यात्रा करते रहे। यहाँ पर उन्होंने एक युवा व्यवसायी और टेलीग्राफ ऑपरेशन के ऑपरेटर के रूप में जो सीखा उसकी वजह से उन्हें बिजली के बल्ब का आविष्कारक और बिजनेसमैन मानने की मानने में बहुत मदद मिली। टेलीग्राफ ऑपरेटर बनने में उनके बेहतर बिजनेसमैन बनने में कैसे मदद मिली? मैंने आश्चर्य से पूछा। इसका अपने अमीर डैडी इसका उनके अमीर बनने में बनने से क्या क्या लेना देना है? मुझे समझाने के लिए समय दो, अमीर डैडी ने कहा। देखो, Thomas Edison सिर्फ एक आविष्कारक से अधिक थे। बचपन में ही वे बिजनेस मालिक बन गए थे, इसलिए वे इतना ज़्यादा अमीर और प्रसिद्ध बन गए। स्कूल जाने के बजाय वे असली दुनिया में सफलता के लिए आवश्यक बिजनेस योग्यताओं को हासिल कर रहे थे। तुमने मुझसे पूछा था कि अमीर लोग अमीर क्यों बनते हैं, है ना? हाँ, मैंने जवाब दिया और थोड़ा सा शर्मिंदा था कि मैंने अमीर डैडी की बातों के बीच में टोका था। बिजली के बल्ब के संदर्भ में उनके बिजनेस और टेलीग्राफ ऑपरेशन ऑपरेटर के अनुभवों की दौलतों बदौलत अनुभवों की बदौलत में महसूस हुए महफूज बिजली के बल्ब के संदर्भ में उनके बिजनेस और टेलीग्राम ऑपरेशन ऑपरेटर के अनुभवों की बदौलत वे महसूस हुए। अमीर डैडी ने कहा, टेलीग्राफ ऑपरेटर होने के नाते वे जानते थे कि टेलीग्राफ का आविष्कार इतना सफल इसलिए हुआ क्योंकि ये एक बिजनेस सिस्टम था। लाइन, खंभों, प्रशिक्षित व्यक्ति और रेल स्टेशनों का सिस्टम। युवा अवस्था में ही Thomas Edison ने सिस्टम की शक्ति को समझ लिया था। मैं बीच में कूदा, आपका क्या मतलब है? क्योंकि वे एक businessman थे, इसलिए उन्होंने ये जान लिया था कि सिस्टम इतना महत्वपूर्ण है, यानी कि सिस्टम आविष्कार से ज़्यादा महत्वपूर्ण था। अमीर डैडी ने सहमति से सिर हिलाया, देखो, ज़्यादातर लोग ये सीखने के लिए स्कूल जाते हैं कि सिस्टम में कर्मचारी कैसे काम, कैसे बना जाए। इसलिए वे बड़ी तस्वीर की न, इसलिए वे बड़ी तस्वीर को नहीं देख पाते। ज़्यादातर लोग केवल अपनी नौकरी के लाभ को देख पाते हैं, क्योंकि उन्हें यही देखने को प्रशिक्षण दिया जाता है कि इसलिए वे पेड़ों को तो देख सकते हैं, परंतु जंगल को नहीं देख पाते। तो ज़्यादातर लोग अपने सिस्टम का मालिक बनने के बजाय सिस्टम के लिए काम करते हैं, मैंने आगे कहा। सहमति से सर हिलाते हुए अमीर डैडी ने कहा, ये सिर्फ़ आविष्कार का या प्रोडक्ट्स देखते हैं, सिस्टम को नहीं देखते। ज़्यादातर लोग ये नहीं देख पाते कि कौन कौन सी चीज़ अमीरों को अमीर बनाती है। इसका Thomas Edison और बिजली के बल्ब में क्या संबंध है, मैंने पूछा। बिजली के बल्ब को वो बिजली के बल्ब को बिजली के तारों और रिले स्टेशनों के समूह से शक्ति मिलती थी। अमीर डैडी ने कहा, जिस चीज़ ने Thomas Edison को अमीर और मशहूर बनाया वह एक ही बात थी कि वे बड़ी तस्वीर देख सकते थे, जबकि बाकी लोग सिर्फ़ बिजली के बल्ब को ही देख सक, देख रहे थे। और वे ये बड़ी तस्वीर इसलिए देख पाते थे क्योंकि उनके पास ट्रेन और टेलीग्राफ ऑपरेटर के बिज़नेस के अनुभव था। मैंने जोड़ा। अमीर डैडी ने सिर हिलाया, सिस्टम का एक और नाम नेटवर्क है। अगर तुम अमीर बनने के बारे में सचमुच सीखना चाहते हो तो तुम्हें नेटवर्क में आने पाई जाने वाली शक्ति को जानना और समझना ज़रूर शुरू कर देना चाहिए। दुनिया में सबसे अमीर लोग नेटवर्क बनाते हैं, बाकी सभी तो काम की तलाश करने का प्रशिक्षण किया जाता है। एक लाइन इसमें दी हुई है, दुनिया में सबसे अमीर लोग नेटवर्क बनाते हैं, बाकी सभी को काम की तलाश करने का प्रशिक्षण दिया जाता है। बिजली आ, बिजली के नेटवर्क के बिना बिजली का बल्ब लोगों के लिए बहुत कम फ़ायदेमंद होता है, मैंने कहा। जब ये विचार तुम्हारी समझ में आ रहा है, अमीर डैडी मुस्कुराए, तो मैंने अमीरों की और चीज़ अमीर बनानी। तो अमीरों को वो चीज़ अमीर बनाती है वह ये है कि उस अपना सिस्टम, अपना नेटवर्क बनाते हैं और वे अपने स्वामी होते हैं। नेटवर्क के स्वामी होने के कारण वे अमीर बनते हैं। नेटवर्क। तो अगर मैं अमीर बनना चाहता हूँ तो मुझे ये सीखना हो सीखना पड़ेगा कि किस तरह बिज़नेस नेटवर्क बनाया जाए, मैंने पूछा। तो ये बात तुम्हारी समझ में आ रही है। अब बात तुम्हारी समझ में आ रही है, अमीर डैडी ने कहा। अमीर बनने के और भी बहुत से तरीके हैं, परंतु बेहतर और लोगों ने हमेशा नेटवर्क बनाए हैं। ये देखो कि जॉन डी रॉकफेलर किस तरह दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में से एक बने। उन्होंने तेल की सिर्फ डीलिंग ही नहीं की, John D Rock Rockefeller John D Rockefeller दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में से में से एक इसलिए बने क्योंकि उन्होंने पेट्रोल पंप, डिलीवरी ट्रकों, जहाज़ों और पाइपलाइनों का नेटवर्क बनाया। वे अपने नेटवर्क के द्वारा इतने अमीर और शक्तिशाली बन गए कि अमेरिकी सरकार ने मोनोपोली कहकर उन्हें अपना नेटवर्क तोड़ने के लिए विवश कर दिया। और और अलेक्जेंडर ग्राम ग्राहम और अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेली और वो टेलीफोन का आविष्कार किया। वो अतः ए टी एन डी नाम के टेलीफोन नेटवर्क में बदल बदल गया। मैंने कहा। अमीर डैडी ने सिर हिलाया और बाद में रेडियो नेटवर्क आए और फिर टेलीविज़न नेटवर्क आए। हर बार जब कोई नया आविष्कार आता है तो यही लोग अमीर बनते हैं। तो ये नए आविष्कार के समर्थन का नेटवर्क बनाते हैं और इस नेटवर्क के स्वामी होते हैं। कई ऊँची आमदनी वाले स्टार और एथलीट सिर्फ़ इसलिए अमीर है क्योंकि रेडियो और टेलीविज़न नेटवर्क ने उन्हें अमीर और प्रसिद्ध बनाते हैं। तो फिर क्या हमारा स्कूल सिस्टम नेटवर्क बनाना क्यों नहीं सीखता? मैंने पूछा। अमीर डैडी ने अपने कंधे उचकाए। मैं नहीं जानता, उसका जवाब था। मैं सोचता हूँ कि इसलिए क्योंकि ज़्यादातर लोग किसी बड़े नेटवर्क में कर्मचारी के रूप में नौकरी करने में के लिए ही खुश रहते हैं। वो नेटवर्क और अमीरों की ओर अधिक अमीर बनाता है। मैं अमीरों के लिए काम नहीं करना चाहता था, इसलिए मैंने अपना खुद का ने, नेटवर्क बनाया। अपना अपने बिज़नेस जीवन की शुरुआत में ही ज़्यादा मैं ज़्यादा पैसा नहीं कमा पाया, इसलिए नेटवर्क बनाने में समय लगता है। पाँच साल तक मेरी कमाई अपने साथियों से बहुत कम थी। बहरहाल दस साल में अपने ज़्यादातर सहपाठियों से ज़्यादा अमीर था, उनसे भी ज़्यादा जो डॉक्टर और वकील बने थे। आज मैं इतना ज़्यादा कमा रहा हूँ कि जितना कमाने की कल्पना वे सपने में भी नहीं कर सकते। एक अच्छी तरह से डिज़ाइन किया गया और मैनेज किया गया बिजनेस नेटवर्क हमेशा एक कड़ी मेहनत करने वाले व्यक्ति से बहुत अधिक धन कमा सकता है। अमीर डैडी ने मुझे समझाया कि इतिहास ऐसे अमीर और प्रसिद्ध लोगों की कहानियों से भरा भरा पड़ा है जिन्होंने नेटवर्क बनाए हैं। जब ट्रेनों का आविष्कार हुआ तो कई लोग अमीर बने। यही हवाई जहाज़ों, पानी के जहाज़ों, कार और Walmart, the Gap and Radio Shack जैसे रिटेल स्टोर के साथ हुआ। आज की दुनिया में सुपर कंप्यूटर और कंप्यूटर की शक्ति कई व्यक्तियों को ढेर सारी दौलत कमाने की शक्ति प्रदान करती है। बस करते हुए अपना खुद का नेटवर्क बनाने के लिए मेहनत करें। यह पुस्तक और मेरी company rich dad dot com उन लोगों को उन लोगों को समर्पित है जो अपना खुद का बिजनेस नेटवर्क बनाना चाहते हैं। आज हमारे बीच बिल गेट्स हैं जो दुनिया के सबसे अमीर आदमी हैं। वो आईबीएम के ऑपरेशन ऑपरेटिंग सिस्टम में प्लान करके अमीर बने। रेडियो, टेलीविज़न और रिकॉर्ड स्टोर के नेटवर्क के कारण बिट्स दुनिया भर के प्रसिद्ध हुए। टेलीविज़न और रेडियो नेटवर्क शक्ति के द्वारा खेल जगत में सितारे करोड़ों डॉलर कमाते हैं। नेटवर्क जो दुनिया भर के नवीनतम नेटवर्क हैं। कई लोगों को मिलेनियम मिलियनेयर बना दिया और कुछ लोगों को मिलियनेयर भी, भी तो मिलियनेयर भी बना दिया गया है। कई लोगों को मिलियनेयर बना दिया है और कुछ लोगों को तो मिलियनेयर भी बना दिया है।
मेरी लेखन योग्यताओं ने करोड़ों डॉलर इसलिए नहीं बनाए क्योंकि मैं एक महान लेखक हूँ, बल्कि उन्होंने, बल्कि इसलिए बनाए क्योंकि मैं एक A O L Time Warner मैं A O L Time Warner network का बिज़नेस पार्टनर हूँ। हम रिच डैड डॉट कॉम में टाइम वार्नर्स बुक्स और नेटवर्क पर ए ओ एल के साथ सहयोग करते हैं। ये महान कंपनियाँ हैं, ये बहुत अच्छे लोग हैं और उनके साथ काम करना बहुत अच्छा अनुभव है। रिच डैड डॉट कॉम दुनिया की दूसरी कंपनियों का एक साथ नेटवर्किंग कर रही है, जिसमें जापान, चीन, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, यूरोप, अफ्रीका, दक्षिण America, Canada, Bharat, Singapore, Malaysia, Indonesia, Mexico, Philippines और ताइवान शामिल हैं। जैसा मेरे अमीर डैडी कहते हैं, कहते थे, अमीर लोग नेटवर्क बनाते हैं, बाकी सभी काम की तलाश करते हैं। सही बात, अमीर लोग नेटवर्क बनाते हैं, बाकी सभी काम की तलाश करते हैं। मैं इस लाइन से बहुत ज़्यादा सहमत हूँ और मैंने आज आपको Thomas Edison की मैंने ये एक शॉर्ट स्टोरी आपको बताई है, जिसमें उन्होंने ज़िंदगी भर उन्होंने क्या काम किया और ऐसे कई ऐसे तमाम आविष्कार जिन्होंने आविष्कार करके एक नेटवर्क बनाया और आज वो सफल है अपनी ज़िंदगी में। तो आशा करता हूँ आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और अगला जो टॉपिक मेरा रहेगा वो है अमीर और अमीर और ज़्यादा अमीर क्यों बनते हैं। बहुत बढ़िया सवाल है यार। चलिए मैं अगली वीडियो में आपसे बात करता हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।